गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम पढ़ेंगे बचपन। बचपन मतलब जो हम छोटे थे तब की यादें हमें तरोताज़ा करनी है। बचपन में हमने क्या क्या किया है, यहाँ पर चित्र देखिए। दादी जी अपने बचपन के बारे में बच्चों को कहानियाँ सुना रही है। यहाँ पर लेखिका अपने बचपन के बारे में बता रही है। मैं तुम्हें अपने बचपन की ओर से लाऊंगी। मैं तुमसे कुछ इतनी बड़ी हूँ कि तुम्हारी दादी भी हो सकती हूँ। मतलब लेखिका की उम्र अभी दादी माँ की उम्र है, तुम्हारी नानी भी हो सकती हूँ। दादी है जो पिताजी की माँ है, नानी जी हो जो है माँ की माँ है। बड़ी हुआ भी, बड़ी मौसी भी, या परिवार में मुझे सभी लोग जीजी कहकर ही पुकारते हैं। हाँ, मैं इन दिनों कुछ बड़ा बड़ा यानी उम्र में सयाना महसूस करने लगी हूँ। सयाना मतलब समझदार। शायद इसलिए कि पिछली शताब्दी में पैदा हुई थी। मेरे पहनने ओढ़ने में भी काफ़ी बदलाव आए हैं। नवीन युग और जब के उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले जब के पहनना और रहना, रहन सहन का ढंग काफ़ी अलग था और अब अलग है। पहले मैं रंग बिरंगे कपड़े पहनती रहती थी। नीला, जामुनी, ग्रे, काला, चॉकलेट, इस तरह के कई रंगों के कपड़े पहनती थी। अब मन कुछ ऐसा करता है कि सफ़ेद ही पहनूं, गहरे नहीं, गहरे मतलब डार्क कलर्स, हल्के रंग पहनूं। मैंने पिछले दशकों में तरह तरह की पोशाकें पहनी हैं। पहले फ्राक, फिर निकर, फिर वाकर, निकर वाकर, फिर स्कर्ट, फिर लहंगे, फिर गरारे और अब चूड़ीदार और घेरदार कुर्ते। बचपन के कुछ फ्राक तो मुझे अब तक याद हैं, क्योंकि बचपन में सभी लोग फ्रॉक ही पहनते हैं। हल्की नीली और पीली धारी वाला फ्रॉक, गोल कॉलर और बाजू पर भी गोल कफ, एक हल्के गुलाबी रंग का बारीक चुन्नटों वाला घेरदार फ्रॉक, नीचे गुलाबी रंग की फ्रिल, जो उन दिनों फ्रॉक के ऊपर की जेब में रुमाल और बालों में इतराते रंग बिरंगे रिबन का चलन था। लेमन कलर का बड़े प्लेट वाला गर्म फ्रॉक जिसके नीचे फर टकी थी, लेस। दो ट्यूनिक भी याद हैं, एक चॉकलेट रंग का था और एक अंदर की कोटी प्याजी थी।
दूसरी ग्रे और उसके साथ सफ़ेद कोटी। मुझे अपने मोज़े और स्टकिंग भी याद है। मोज़े मतलब सॉक्स। बचपन में हमें अपने मोज़े खुद धोने पड़ते थे। वह नौकर या नौकरानी को नहीं दिया जा सकता था। इसकी सख्त मनाही थी, क्योंकि हमारे कार्य हम ही खुद ही करते थे। हम बच्चे इतवार की सुबह इसी में लगाते। धो लेने के बाद अपने अपने जूते पॉलिश करके चमकाते थे। जब जूते कपड़े या ब्रश से रगड़ते तो पॉलिश की चमक उभरने लगती थी। सरवर, मुझे आज भी बूट पॉलिश करना अच्छा लगता है। हालांकि अब नई नई किस्म के शू आज आ चुके हैं। कहना होगा कि ये पहले कहीं ज़्यादा आरामदायक है। हमें जब नए जूते मिलते हैं उसके साथ ही छालों का इलाज शुरू हो जाता था। जो नए जूते हैं नया नया जो अपने पैरों को काटते हैं, उससे पैरों में छाले आ जाते थे। जब कभी लंबी सैर पर निकलते अपने पास रुई ज़रूर रखते। जूता लगा तो रुई मोज़े के अंदर। हाँ, हमारे तुम्हारे बचपन में तो बहुत फ़र्क हो चुका है, क्योंकि जब का ज़माना अलग था और अब अलग है। हर शनिचर को हमें ऑलिव ऑयल या कैस्टर ऑयल पीना पड़ता था, क्योंकि वह मुश्किल था। शनिचर को सुबह से ही नाक में इनकी गंध आने लगती थी। बहुत कठिन होता था उस तेल को पीने में। छोटे शीशे के गिलास जिन पर ठीक खुराक के लिए निशाना पड़े रहते हैं, उन्हें देखते ही मतली होने लगती थी। मतली मतलब वॉमिटिंग सेंसेशन। मुझे आज भी लगता है कि अगर हम ना भी पीते वह शनि शनिवारी दवा तो कुछ ज़्यादा बिगड़ने वाला नहीं था। सेहत ठीक ही रहती थी। तुम्हें बताऊंगी कि हमारे समय और तुम्हारे समय में कितनी दूरी हो चुकी है। यहाँ तक कि बचपन की दिलचस्पियाँ भी बदल गई हैं। याद रहें, उन दिनों कुछ घरों में ग्रामोफोन भी थे और रेडियो भी थे और टेलीविज़न टेलीविज़न नहीं था। हमारे बचपन की कुल्फ़ी आइसक्रीम हो गई है, कचौड़ी समोसा पैटीज़ में बदल गया है।
शहतूत और फालसे और खसखस के शरबत कोक पेप्सी में बदल गए। पहले हम घरेलू चीज़ें पीते थे, आजकल के बच्चे पिज़्ज़ा कहते हैं, मंचूरिया कहते हैं, नूडल्स कहते हैं या कोक कहते हैं, स्प्राइट कहते हैं, इस तरह। परंतु हम लोग शरबत पीते थे, खसखस का या तो शहतूत का या फालसे का। उन दिनों कोक नहीं, लेमन नहीं, विमटो मिलती थी। शिमला और नई दिल्ली में बड़े हुए बच्चों को वेग वेंगस और डेविको रेस्तरां में की चॉकलेट और पेस्ट्री मज़ा देने वाली होती थी। हम भाई बहनों की ड्यूटी लगती शिमला माल से ब्राउन ब्रेड लाने की। हमारा घर माल से ज़्यादा दूर नहीं था। एक छोटी सी चढ़ाई और गिरजा मैदान पहुंच जाते थे। गिरजा घर मतलब चर्च। वहाँ से एक उतराई उतरते और माल पर कन्फेक्शनरी काउंटर पर तरह तरह की पेस्ट्री और चॉकलेट की खुशबू मन भावनी थी। हमें हफ्ते में एक बार चॉकलेट खरीदने की छुट्टी थी, छूट थी, मतलब चांस मिलता था। सबसे ज़्यादा मेरे पास ही चॉकलेट टॉफ़ी या स्टॉक रहता था। मैं चॉकलेट लेकर खड़े खड़े कभी ना खाती, घर लौटकर सैंडविच साइड बोर्ड पर रख देती और रात के खाने के बाद बिस्तर में लेटकर मज़ा मज़ा लेते हुए मैं चॉकलेट खाती थी। शिमला के काफल भी बहुत याद आते। कहानियाँ खट्टे मीठे थे, सुखी और दुखी, कुछ एकदम लाल, कुछ गुलाबी रस भरी। कसमल सोचरी की मुंह में पानी आ भर आए। चेस्टनट एक और गज़ब की चीज़ है, आग पर भूनी जाती है और फिर छिलके उतारकर मुंह में। चने ज़ोर गरम और अनार के दाने का चूर्ण। हाँ, चने जोर गरम की पुड़िया जो तब भी थी और अभी भी है। पुराने कागज़ों से बनाई हुई इस पुड़िया में निरा हाथ का कमाल है। नीचे से तिरछी होती है और उसमें लपेटते हुए ऊपर चने डाला जाता है। आसानी से हथेली पर पहुंच जाए। एक वक्त था जब फिल्म का गाना भी चना जोरू गरम था। चना जोर गरम।
उन दिनों स्कूल के हर बच्चे को आता था। कुछ बच्चे पुड़िया पर तेज़ मसाला बुरकवाते, पूरा पूरा गिरजा मैदान घूमने तक यह पुड़िया चलती ही रहती थी। एक एक चना पापड़ी मुंह में डालते हुए और कदम उठाने में एक खास ही लय रफ्तार थी। मैदान में हम लोग चने चापते हुए मैदान पूरा घूमते थे। छुटपन में हमने, छुटपन मतलब बचपन में हमने शिमला रिज पर बहुत मज़े किए हैं, घोड़ों की सवारी की है। शिमला के हर बच्चे को कभी ना कभी यह मौका मिल ही जाता था घोड़सवारी का, मतलब घोड़े पर बैठकर घूमना। हम जाने क्यों घोड़ों को कुछ कमतर करके समझते हैं, उन पर हंसते हैं। ननियाल के घोड़े खूब हृष्ट पुष्ट होते हैं और खूबसूरत भी। उनकी बात फिर कभी। शाम को रंग बिरंगे गुब्बारे, सामने जाखू का पहाड़, ऊंचा चर्च, चर्च की घंटियां बजती तो दूर दूर तक उनकी गूंज फैल जाती। ध्वनि, गूंज मतलब ध्वनि। इसके संगीत से प्रभु यीशु स्वयं कुछ कह रहे हैं। सामने आकाश पर सूर्यास्त हो रहा है, सूरज डूब रहा है, शाम हो रही है। गुलाबी सुनहरी धारियां नीले आसमान पर फैल रही हैं। दूर दूर फैल पहाड़ों के मुखड़े गहराने लगे हैं और देखते देखते बत्तियां भी टिमटिमाने लगी। शाम हो गई तो स्ट्रीट लाइट डालते हैं। रिज पर की रौनक और माल की दुकानों की चमक के भी क्या कहने। जैसे शाम होती है, मॉल्स में, शॉपिंग मॉल्स में लाइटियाँ, लाइट जलाया करते हैं, तो उसी से उसकी शान और शौकत बढ़ जाती है। स्कैंडल पॉइंट की भीड़ से उभरता कोलाहल। शाम के वक्त सारे लोग शॉपिंग करने के लिए निकल पड़ते थे। सर्वर स्कैनलन पॉइंट के ठीक सामने उन दिनों एक दुकान हुआ करती थी, जिसके शोरूम में शिमला कालका ट्रेन का मॉडल बना हुआ था। इसकी पटरियां, उस पर खड़ी छोटे छोटे डिब्बों वाली ट्रेन, एक ओर लाल टीन की छत वाला स्टेशन और सामने सिग्नल देता खंबा, थोड़ी थोड़ी दूर पर बनी सुरंगें। पिछली सदी में तेज़ रफ्तार वाली गाड़ी यही थी। कभी कभी हवाई जहाज़ भी देखने को मिलते। दिल्ली में जब भी उनकी आवाज़ आती, बच्चे उन्हें देखने बाहर दौड़ते।
दिखता एक भारी भरकम पक्षी उड़ा जा रहा है। पंख फैलाकर यह देखो और वह गायब। उसकी स्पीड ही इतनी तेज़ लगती थी एरोप्लेन की, जो गाड़ी के मॉडल वाला दुकान के साथ एक और उसी ऐसी ही दुकान थी जो मुझे कभी नहीं भूल पाती। यह वह दुकान थी जहाँ मेरा पहला चश्मा बना था। वहाँ आँखों ही डॉक्टर अंग्रेज़ थे। शुरू शुरू में चश्मा लगाना बड़ा अटपटा लगा। छोटे बड़े मेरे चेहरे की ओर देखते, क्योंकि पहली बार मैं अपने आँखों पर चश्मा पहन रही थी। आँखों में कुछ तकलीफ़ है, इस उम्र में ऐनक, दूध पिया करो, डॉक्टर ने कहा। मैं डॉक्टर साहब का कहाँ दोहरा देती, कुछ देर पहनोगी तो ऐनक उतर पा उतर जाएगी। डॉक्टर ने कहा मुझे कि उस ऐनक को पहनकर ही रखना है। वैसे डॉक्टर साहब ने पूरा आश्वासन दिया था, आश्वासन करते हैं भरोसा दिया था कि लेकिन चश्मा तो अब तक नहीं उतरा, नंबर बस कम ही होता रहा है। मैं अपने आप इसकी ज़िम्मेवार हूँ, ज़िम्मेदार हूँ, क्योंकि हम जब दूध नहीं पीते, हरी सब्जी नहीं खाते तो हमें आँखों की परेशानी आती है। जब आप दिन की रोशनी को छोड़कर रात में टेबल लैंप के सामने काम करेंगे तो हमें हमारे आँखें ख़राब हो जाएंगी। तो इसके अलावा और क्या होगा? हाँ, जब पहली बार मैंने चश्मा लगाया तो मेरे एक चचेरे भाई ने मुझे छेड़ा, देखो देखो कैसी लग रही है, आँख पर चश्मा लगाया ताकि मुझ सूझे दूर की, यह नहीं लड़की को मालूम सूरत बनी लंगूर की। मेरे चचेरे भाई ने जब मैं आँखों पर चश्मा लगाई तो उसने कहा कि मैं लंगूर लग रही हूँ। मैं खी खीजी की मुझ पर यह क्यों दोहराया जा रहा है। पर शेर बुरा ना लगा। जब वह चाय पीकर चले गए तो मैं अपने कमरे में जाकर आईने के सामने खड़ी हो गई। कई बार अपने को देखा, ऐनक उतारी फिर पहनी, फिर उतारी, देखते रही देखते रही। सूरत बनी लंगूर की, नहीं नहीं, हाँ हाँ, इस तरह मैं अपने आप कह रही थी। मैंने अपने छोटे भाई का टोपा उठाकर सिर पर रखा, कुछ अजीब लगा, फैशनेबल लगी, अच्छा भी और मजाकिया भी। तब की बात थी।
कब की? बचपन की बात थी। अब तो चेहरे के साथ घुल मिल कर गया है वह चश्मा। जब कभी उतरा हुआ होता है तो चेहरा खाली खाली लगने लगता है, क्योंकि मुझे आदत सी हो गई है। याद आ गया वह टोपा, काली फ्रेम का चश्मा और लंगूर की सूरत। हाँ, इन दिनों शिमला में है मैं सिर पर टोपी लगाना पसंद करती हूँ। मैंने कई रंगों की जमा कर ली है। कहाँ दुपट्टों का ओढ़ना और कहाँ सहज सहल सुभीते वाली हिमाचली टोपियाँ। तो यह सारी बातें मेरी बचपन की बातें हैं। तो बच्चों, मैं आशा करती हूँ कि आपको यह पाठ समझ में आया हो। धन्यवाद।